तो वहाँ एक 78 बैच के IPS मिले बिजिंदर सिंग। उनसे मुलाकात होई, मैं उन्हें जानता नहीं था, पर वहाँ ऐसी साधान रूप से हम बाचित कर रहे थे, मेरी डाड़ी मुझ बड़ी होई थी तो पैचान नहीं पाए, पर थोड़ देर बात होने के बात करने लगे दे वीडियो में देखा है, फिर उन्हें का मैं आपकी बहुत वीडियो सुनता हूँ, और वीडियो सुनने के बाद मुझे पहली बार पता चला, कि हमारी जो संस्क्रती है, कल्चर है, वो शिर्मन है, समन है, और इसका कहीं जिक्री नहीं है, यहाँ वैदिक संस्क्रती का जिक का जिक्र होता है सनातन धर्म की बात होती है और बहुत सारी बात होती है पर इतनी विसाल शिर्मन संस्कति समन संकति उसका तो कोई सब्द भी नहीं जानता और वो IPS थे 78 बैच के उन्होंने इस बात को सुविकार किया कि मैं एक जैनियों की सभा में गया था तो वहां लोग भी समढ थे और बुद्ध महा समढ वो भी समढ थे और बाकी लोग भी समढ थे तो उनकी बातों से उन्होंने ये सुविकार किया कि हमारा सब्द चला गया हमारी संकति चली गई इतनी विसाल हमारी कल्चर चली गई हमारा मिलना जुलना चला गया और हमें पता तक नहीं है 78 batch के IPS समझे जो पूरा इत्यास पढ़के आते हैं जो पूरा anthropology पढ़के आते हैं जो पूरा admission पढ़के आते हैं जो interview के तयातियारी करते हैं और जो पूरी दुनिया को देखते हैं समढ संगियों की prime duty है